हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं इलाहबाद में योगी को दिखाए गए काले जंडे हनुमान जी को दलिक बताने का किया विरूद हरुमान जी को दलिक बताए जाने से नारा सपा कारे करताओं ने मुख्य मंतरी योगी अधित्यनात जी को काले घंजंडे दिखाए पुलीस ने तीन कारे करताओं को हिरासत में ले लिया है योगी आदित्यनाथ जहां कुम्भा पिशे कारे करम में शामिल होने पहुंचे थे CM ने कहा कि जिने धर्म के बारे में जानकारी नहीं वही लोग बेवजह बाल की खाल निकालने पर तुले हैं ऐसे लोग संकीन मांचिक्ता के शिकार है कुम्भा शिक के केम कारे करम में आए योगी ने कहा किसी के काम पर उंगली उठाना आसान होता है दूसरों पर उंगली उठान के बजाए अगर हर कोई जिम्मेदारी निभाए तो धर्ती दिव्य लोक में बदल जाएगी हर वेक्ति अपनी जिम्मेदारी पूरी तरह निभाए तो आयोजन में कमी नहीं दिखेगी लोग अपनी कमियां दूर करें और दूसरों की गलतियों से सीखें तो देश दिव्य हो सकता है सीखें योगी ने पिछले दिनों दिये एक बयान में हनुमान जी को दलित बताया था इसके बाद से ही विरोधी लगातार हमले कर रहे हैं कारेकरम में वापस लोटते समय समाजवादी पाचे के कारेकरताओं ने उन्हें काला जंडा दिखाया तीन कारेकरताओं को पुलीस ने हिरासत में ले लिया है दारागंज में संगम पुलीस चौकी के पास यह घटना हुई योगी के दलित हनुमान पर आजम खां का तंज अभी चुनाव तक रावन मुसल्मान हो जाएगा राजस्तान में विधान सुभाद चौनाव प्रचार के दौरान दिये गए योगी अधित्यनात के बयान पर अब समाजवादी पात्ये के वरिष्ट नेता आजम खां ने तंज कसा है उन्होंने चुछकी लेते हुए कहा कि योगी इतिहास में पिएशडी हैं अभी तो उन्होंने हनुमान जी को दलित बनाया है चुनाव खत्म होने तक रावन को मुसल्मान भी बना देंगे योगी के बयान के वहान ने आजम ने भारती जन्ता पार्टि पर भी निशाने पर लिया आजम ने कहा भाजपा नेता पहले ही सिता जी को टेस्ट्यूब बेबी बता चुके हैं अब योगी ने हनुमान को दलित बताया है समझ नहीं आता उनके बयान पर हंसे या रोए राजस्तान में भी योगी का विरोध तेज हो गया है पाठी के कुछ विधाय को सादू संतों के साथ अब कई संगटन में भी विरोध में उतर हाए हैं। रोप लगाया तो पार्टी के राष्ट्रे अध्यक्ष अमित शाह ने एक टीवी चैनल से बाचीत में कहा योगी अध्यनाथ जी ने ऐसा क्यों कहा यह उन्हीं से पूछना चाहिए मैं इस तहरे के बयान नहीं दे सकता। आयोध्या मामले पर योगी के मंतरी ने खुल कर किया अखिलेश यादव का समर्थन। अखिलेश यादव के बयान आयोध्या में सेना को बुलाना चाहिए का योगी सरकार में मंतरी ओपी राजभर ने अपना समर्थन दिया है। उनकी मांग है कि आयोध्या में फोज बुलाई जाए, पुलीस प्रसाशन अपनी तैयारी में जुटा हुआ है। अखिलेश यादव ने इस सम्मंद में सुप्रेम कोर्ट से अपील की है कि अयोध्या में वी एचपी और सिर्फ सेना की रेलियों को मद्दे नजर सेना तैनात की जाए। उत्रप्रदेश के योगी कैबिनेट में मंतरी ओपी राजपर ने स्पष्ट कहा कि मैं अखिलेश यादव के बयान का स्वागत करता हूँ, अयोध्या में धैरा 144 लगा दी गई है, फिर भी प्रसाशन वहां लोगों को जमा होने दे रहा है, इसका मतलब है कि वह नाकाम हो राजपर ने कहा कि अयोध्या में जब धारा 144 लागू है तब यूपी में मुख्य मंतरी चुनावी अभियान में रूची ले रहे हैं, जिस तरह भी भीड इखटा हो गई है, उसकी जिम्मेदारी मुख्य मंतरी पर बनती है, बता दे कि रविद्दा रविवार को अयोध् विश्व हिंद परिशत का धर्म संसत का रेक्रम है, वहीं सिफ्षेना का भी राम मंदे निर्मान को लेकर अपना अलग का रेक्रम है, जिसके लिए सिफ्षेना प्रमुक मुंबई से मिट्टी ला रहे हैं, आज यानी सिफ्षेनिवार को वहे अयुध्या पहुँचेंगे गुरतलब है कि 29 अक्टूबर को सुप्रीम कोट में मामले की सुनवाई अगले वर्ष जनवरी तक के लिए टल गई है, उसके बाद यूपी के मुख्यमंतरी योगी अधित्यनाथ ने कहा कि न्याई में देरी से लोगों को निराशा होती है, वहीं विजेपी महासचीव र राम मंदिर मामने में सुप्रीम कोट से देरी हो रही है, माधो संग के उस बयान का बचाव कर रहे हैं जिसमें संग ने कहा कि राम मंदिर निर्वान के लिए फिर 1922 जैसा अंदुलन किया जाएगा, वहीं बीजेपी सांसद राकेश सिन्हा संसद में इस मामले पर बिल ला आने की बाद कहे चुके। दोनों ही भगवान राम का अपमान कर रही है। साधूं का यह आरोप है कि ऐसे वक्त में सामने आया है जब सुबे की सत्ताधारी बीजेपी ने आयोध्या में भगवान राम की एक बेहद विशाल मूर्ती लगाने का फैसला किया है। एक अंग्रेजी अकबार में छपी रिपोर्ट के मुताबिक एक साधू तो इतने नारास्ते कि उन्होंने रविवार को अयोध्या में विश्व हिंदू परिसत की ओर से आयोधित धर्म सभा को अधर्म सभा करार दे दिया। बता दे की आयोध्या में आयोधित कारेक्रम में अधिकतर व्यक्ताओं ने सुप्रीम कोर्ट द्वारा राम मंदिर बाबरी मस्जद विवाद की सुनवाई टालने की आलोचना की थी। अंग्रेजी अकबार दिटेलिग्राफ में छपी रिपोर्ट के मताबिक वारनसी में खटा हुए साधूं को ऐसा लगता है कि राम और सरदार पटेल में हौर पैदा करने की कोशिश की जा रही है। वारनसी ने साधू स्वामी अविमुक्तेश्वरानन स्वामी सरस्वती ने कहा राम की 221 मीटर उची मूर्टी भगवान का अपमान है। पक्षी और जीव जन्तु खुले में लगी मूर्टी के आसपास घूमेंगे। भगवान की मूर्टी सिर्फ मंदिर में रखी जा सकत बीजीपी सर्वकार भगवान राम को सरदार वल्ला भाई पचेल की प्रतिस प्रधा में उतारना चाहती है पचेल ने कुछ सूबो का विलै कराया था जिबकि भगवान राम पूरे ब्रह्मान्ड के स्वामी है बीजेपी सरकार ने हाल ही में गुजराच में देश के पहले ग्रहमंत्री की 118 वी मूर्टव उर्ची प्रतिवा लगवाई है शंकराचारे ने भी भगवान राम रेजा राजनेता नहीं थे उन्होंने कहा हिंदूओं को उनकी मूर्ती की जरुरत नहीं है मुझे नहीं पता कि अधित्यनाद को हिंदू धर्म की समझ है की नहीं हमें यहे जानते हैं कि जरुरत है कि आखिर क्यों आयोध्या मेराम की मूर्ती लगाने का फैसला हिंदू विरोधी है मूदी और योगी सरकारे हिंदू धर्म को संप्रिदाइक ताकत में बदलने की कोशिश कर रही है बता दे की वारंसी में इखटे हुए साध्यों ने आयोध्या मेराम की प्रितिमा लगाने के योजना के खिलाफ एक प्रस्ताव भी पास किया देश के हर हनुमान मंदिर में योगी रखवाए दलित पुजारी मायावती बस्पा सुप्रीमो वा मुख्यमपूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने राजस्तान के भरतपूर में कांग्रेस वे भाजपा की जमकर आलोचना की वहीं दलित समाज को अपने एक हक के लिए एक जुच होने वा कारेकरताओं को पाठे की नीतियों का अनुसरन करने का संदेश दिया उन्होंने आर एस एस वे भाजपा पर जाती वाद की राजनित्ती करने का आरूप भी लगाया इतना ही नहीं उन्होंने हनुमान जी को दलित कही जाने के मुद्धे पर उत्तर प्रदेश के सीएम योगी अधित्यनात को पड़ते हुए कहा कि वे देश के हर हनुमान मंदिर में दलित पुजारी रखवाएं उन्होंने बस्पा को सर्व समाज की पाची बताया शनिवार को नदबई के डहरा मोड रोड स्तित मंडी परिसर में बस्पा प्रत्याशी जोगेंदर सिंग अवाना के समर्थन में हुई सभा को बस्पा सुप्रीमो मायवती संभूधित कर रही थी उन्होंने कांग्रेस वे भाश्पा को दलित विरोधी कहा वही बस्पा को सर्व समाज की पाची बताया यही नहीं पाची का मूल उद्धिश्य सिर्फ सर्व जन हिताय सर्व जन सुखाय बताया संभूधन की दोरान मायवती दलित कार्ड कोलने से भी नहीं चुकी मुख्य जन से लाप को देखकर माया भी गदगद दिखी